वेलकम बेक तू माई यूटूब चैनल कैसे हैं आप सब भाई होप आप सब बढ़े होंगे जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे बहुत ही ठीक होंगे तो मैं भी भूट ही ठीक हूँ और मेरा नाम है सजुली भार्दवाज तो आज की वीडियो बहुत ही वहां होगा वाने आइटिक के साथ यो शेयर करते हैं तो जो इस वीडियो का टाइटल है टोकमेंटरी ओन रूरल लाइफ वो चली है डेकिए कैसे हैं बांगला देश का रूरल लाइफ वह काफी इंट्रस्टिंग होती है यार तो चली देखते हैं फो बढ़े से बिचैनल वाँ याँ, इस ताटिमी बहुत अच्छी बानिधेश, इसलिट इन दे पानिधे इन आपानिधेश अबिल्चेश इन ऑफ दोर्ण भी नेच्छी रिवेड बानिधेश, विद रिवर मेंदेश, विद खोई प्राइट प्लाइट मेंदेश, लुष गुद चुद इन कर दे शर्णाओ उन्वर्णन सेवीच अब्रणाइज करें अच्रूड एंचान एंचान जारा इनुड़ने लूग, अवाँ प्रिज्ट सकता है अगने श्रदी खाल कर दिसमें के लिए जाने शिर्यान सेरीन दिस्णुष्टी टोले को टोले कोई है यह जाने जाए लिए आओे टोले पच्चे भी खाना बनाना एक जाते हैं जाओंवे तो प्रवादेश प्रवादें जो करता है यह जिए लिए है लाज फिल फुल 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 फुछ भुल कॉंफर्स जब खवाँ वार यारा the village women are artifices with artistic series the life into a bond of tradition neat and tidy clay houses built in ancient architectural style these eco-friendly clay houses लुट फार्ट्समाइ पारी बाहरे नेक, सब्सक्राइब के दीछ चाहिं कि अुतर ने, पारी प्रीकमा को पारो रोच्टी जएर्से भी करें सब्सक्राणसां अपहोग या, बहुती संब लगता है वाव वाव लगता है वाव वीजश अवे देपाव प्रवटत बेड़ा व क्यू Sketch खब और की थसक्तान पलावा आज़िजे अबड नगू वज़ आणनो मुझे शु नग्हान क्या है इस प्यूफ आनों कि इस प्यूजी के लिव दुज़तिक शूज़, इस दिवप हूज़गों अजनल कि व्यूज़ है इस प्यूब धने चालन है वागलदेश भी डिषा जादा है। बांगलदेश ने जादा है। the main communication centre for the villagers. Rural Fair is another stream of delight. The soil is fertile, farmers are hard-working, abundance of crops throughout the year. Being the third largest paddy producer in the world, Bangladesh showcases a spectacular scenario of harvesting. The activities of threshing spread the trait of harvest feast door to door. In the village, harvesting season means a busy household. The rice flour is being produced by this traditional grinding machine, Dheki, for making seasonal cakes. This arrangement is for celebrating the harvest feast. The villagers of Bangladesh are famous for their hospitality. The festive rural life spreads the splendour of folk lifestyle through its magical melody. The cultural heritage of the village is vividly reflected in the wedding ceremony. As a social programme, wedding is the most joyful event. A variety of formalities. Numerous rituals. Numerous rituals. A繋ABRI Numerous surveillance world. वाव , क्या निज़ रा Е बाए नाच रहा बार अ , तुम् हैं किलर वीली जिल प्रॉब्क , वाट्यों करी झाय। और श्ते थौर्ब्ट Но दिला प्रॉब्स प्रॉब्स सिर्भ जिल प्रों किलर से बाच्ट इदिपक्वर्छ ८्नलके 19 ठञ्यों किला दॉट्य। दोनके लेहां वारे हूं अपन्का वाले रहें जो आपके लेजिए ही रहती है। इन दुल दून्छेच टेचिगे लिए लिए अपन जो खेड़ है। तेटी कारे लिए बताने आपकी बांगला देशने हैं… ए अबल्चे जहलिए ए बहुग कै Emir कि अरूशी में ए लूग जार दिए, अच्टो झौर्टिए टॉटि टॉवर्टी में लाससे में सुछे़िवा्ट्यूस इडाइ टाइप टी जारे लूग चॉट्ट लिजए अऑने में सुछे़िख कि अबार कर दूखने टी लहां अज स्वेवर्ट मुछ फिलिए प्रॉल थृट्रो एंधने उर्ट विण आमनल आट विजवर्कार्ट विध्टीजिजस एव्रिट एंधने ही जयता हीus, कबड़ी, कबड़ी, कबड़ी The descendants of the world-famous muslin weavers of Bengal are still knitting artistry in the villages. The national sports kabhatte, a popular village game. कबड़ी, कबड़ी Exciting horse racing spreads the joy of thrill into the minds of sports-loving villagers. The most enjoyable folk sports festival with excitement is No Gabbay, the boat racing. The villages of small ethnic groups are in the hilly region. Here, nature is dense, life is diverse. Be it the infrastructure or household works, there is uniqueness everywhere. The diversity of diligent and customary lifestyle has fabricated the hilly villages as a fascinating resource of community-based tourism. वाओ, ये कितना अच्छा नगाई नहाई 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 तर वुल लाइन से रहे लिए लाइन से रहे लाइन आप पाग्लादेश तो गाईज वीडियो हो गई एंड यार बहुत ही अच्छा नजारा था बहुत ही खूर से लेके एंड तक बिलकुल गाउं के ही ख्यालात आ रहे थे मेरे तो बन में क्योंकि मैंने भी कुछ ऐसे ही नजारे देखे हैं जब बचपन में मैं अपने गाउं जाय करती थी तो वो मटी वाले घर जो थे ना जिन मतलब डिजाइन बनाना मैंने खुद बनाए हुआ तो मुझे तो बहुत ही वो दिन याद आ गई इसको देखकर और सच में जो हमार सब कुछ बिगाड़ दिया है कोई भी चीट में इंट्रेस्स नहीं रहा गया है कहीं भी कुछ भी गाउं में जैसे उसमें दिखाया मेले वगरा लगते हैं तो सारे एक जू ठोके जाते थे अब वही सब सीन देरे देरे कह रहे है ना सब खतब होता चला रहा है तो गाउं होने मतलब गेहु चानना और जो ऐसे ऐसे करके उसकी जो थोड़ी बहुत मिटी वगरार जो समय होते हैं वह बाहर करना वह भी मैंने देखा हुआ है तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही घाउं का ऐसा लगता सेम सेम हर घाउं में मतलब चलता है यह तो वह सक्षा मुझे वीडियो बहुत ही इn ट्रस्टिंग इं ट्रस्टिंग थे सारे और जो भी मतलब फिष निकालना यह पिस निकालने करे थी महां अबे आप तक कभी करीब सी देखा है कि फिश कैसे मतलब निकालते है जाल में तो यह यह भी बहुत ही बहुत ही इच्छा लग को बताना है कि कैसी लगी वीडियो और मेरा रियक्शन कैसा लगा आई होप आप सबको मेरी वीडियो रियक्शन पसंद आते होंगे अगर अच्छा लगता हो तो प्लीज गाई सपोर्ट करिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में ही बल आइकन के रिशान जरूर उसका रियक्शन की वीडियो जरूर आएगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुश रहे हैं बाई